हाय गाइस, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पे। मेरा नाम Janet है। अगर आप लौट के आ रहे हो, thank you आपके लाइक, सब्सक्रिप्शंस, कमेंट्स के लिए, आपके Donations के लिए, आपके फुल ऑन सपोर्ट के लिए। अगर आप पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। आप लोग मुझे नहीं देख सकते, मैंने कैमरा ऑफ कर दिया है। मुझे एक्चुअली बहुत नींद आ रही थी, बट then, uh, मुझे इन मैसेजेस को डिलीवर भी करना है। So let's just get the messages out. Okay, कोई है यहाँ पर जो कंसिस्टेंटली आपके, अ, आपके साथ कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहे हैं and it is giving me एक एक्स वाली वाइब, ठीक है। ये कोई पास्ट पर्सन है, अ, आपका पास्ट पर्सन का कोई एक्स है या कोई पार्टनर है जो आपके बारे में जानते हैं या उन्हें जस्ट पता चला है या फिर अभी-अभी वो एक्स बने हैं इसलिए वो कहीं ना कहीं आपको कांटेक्ट करना चाहते हैं। लाइक कुछ यहाँ पर एक्सपोज हुआ है, ठीक है। आपके, अ, ये जो भी आपका पर्सन ऑफ इंटरेस्ट है उनके बारे में उन्हें कुछ पता चला है और अब वो आपके तरफ बढ़ना चाहते हैं आपके साथ कम्युनिकेट करने के लिए। नाउ यहाँ पर जो अनोइंग चीज़ मैं ये देख रही हूँ कि ये डायरेक्टली आ, आकर के आपसे बात करने की जगह ये लिटरली आपको मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर चुके हैं टू the point कि जैसे कि इन्होंने, इस पर्सन ने जब इन्हें आपके बारे में पता चला, ये आपके, आपके सामने पैसे का घमंड दिखाने की कोशिश कर रहे थे, लाइक लिटरली शो करने की कोशिश कर रहे थे कि उनके पास कितना पैसा है, देखो कितना स्टेबल है वो लोग और आप नहीं हो, ठीक है। आ, कि एक्चुअली यूनिवर्स उनके फेवर में है, नहीं तो ये रिलेशनशिप, आ, उनका नहीं हो पाता, नहीं तो आपके रहते उनके लिए जगह कहाँ से बनती है, राइट। फिर, अम, they will try to this person, इस पर्टिकुलर पर्सन ने आप ये भी आपको कहीं ना कहीं एनर्जेटिक वाइज एक इंट्रैपमेंट में डालने की कोशिश किया, ठीक है। जो, अ, इस टाइम पे स्पेल वर्क्स हो रहे हैं, ठीक है, और जो आने वाला, अ, समय में जो स्पेल वर्क्स होने वाले हैं, एक डेंजरस, अ, में 30 तारीख का एक रखा हुआ है, 2022 का एक टॉक्सिक स्पेल वर्क रखा हुआ है जो ये लोग प्लान कर रहे हैं। तो ये पर्सन लिटरली आपको किसी स्पिरिचुअल इंट्रैपमेंट में, स्पिरिचुअल जेल में डालने के लिए या आपके, अ, डेस्टिनी को खे-, अ, you know twist करने की वो कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। जैसे इनकी, अ, पास्ट में जो उन्होंने स्पेल वर्क किया था वो ऑलरेडी रिवर्स जा चुका है, ठीक है। वो चाहते थे कि आप उन्हें कांटेक्ट करो, उनके, अ, वो कु-, कुछ रिएक्शन आपके भीतर क्रिएट करने की कोशिश कर रहे थे। वो लिटरली चाहते थे कि आपको तकलीफ़ पहुँचे ताकि उनका ईगो बूस्ट हो यहाँ पर, बट then आप पर कोई असर नहीं हो रहा है कि वो लोग साथ रहे ना रहे, it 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 stopped bothering you, ठीक है ना। एंड इसके वजह से आपकी एनर्जी और उनके तरफ जा नहीं रही है। दे सेइंग कि कहीं ना कहीं आप, अ, वो ब्लॉक्ड हो गए हैं। इट्स लाइक समहाउ आपके एनर्जी में वो नहीं आ पा रहे, वो आपको शायद सोशल मीडिया में नहीं देख पा रहे, आपने उन्हें ब्लॉक कर दिया है और एनर्जी वाइज भी उन्हें आपसे कुछ मिल नहीं रहा है, तो वो यहाँ पर वो कोई ड्रामा शुरू नहीं कर पा रहे। स्पेशली अगर अभी अभी आपके पर्सन और इसका ब्रेकअप हुआ है, ठीक है, और वो गुस्से में है, फ्रस्ट्रेटेड है एंड दे सेइंग उन्हें बहुत डर भी लग रहा है कि आपका पर्सन कहीं आपके पास लौट के ना आ जाए, तो वो इन्फॉर्मेशन इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे हैं पर उन्हें कोई इन्फॉर्मेशन मिल नहीं रहा है। तो जब सारे रास्ते बंद हो जाएंगे तो ये पर्सन डायरेक्टली आपको कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। Yep, Ace of Swords, they want to communicate, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड कम्युनिकेशन करना चाहते हैं। ये कुछ बातें आपसे जानना भी चाहते हैं और कुछ बातें आपको बताना भी चाहते हैं। वो जानने की कोशिश करेंगे कि आप में ऐसा क्या है जो आपका पर्सन आपको भुला नहीं पाते या कॉन्स्टेंटली आपके बारे में सोचते रहते हैं एंड आपको कंपेयर करते रहते हैं घुमा फिरा करके, उनके दिल और दिमाग में आप ही आप छाए हुए रहते हो। ये कुछ भी करे कभी काफ़ी नहीं होता है। समहाउ लाइक आपके पर्सन को अपने साथ पाने के बावजूद भी वो पूरी तरीके से कभी आपके पर्सन को पा नहीं सके, तो आप में ऐसा क्या ख़ास बात है जो उनमें मिसिंग है, ठीक है। और वो ये भी कुछ बातें बताना चाहते हैं कि प्रॉब्ली आपका पर्सन के इश्यूज़ है कुछ, दे आर सेइंग कुछ इश्यूज़ है। उन्हें इस बात का बहुत डर लग रहा है कि आपका पर्सन लौट के आपके पास आ जाएंगे, उन्हें छोड़ के आपके पास आ जाएंगे। सो वो कुछ ड्रामा स्टार्ट करने की कोशिश कर सकते हैं। दे सेइंग कि आपका पर्सन पास्ट में अगर इमोशनली उनकी तरफ इन्वेस्टेड थे तो अब नहीं है। आप अपने पर्सन से विड्रॉ कर चुके हो, आपका पर्सन उनसे विड्रॉ कर चुके हैं। दिस पर्सन इज़, ये, ये जो भी कार्मिक एनर्जी है ना, ये बहुत ही टॉक्सिक है। क्वीन ऑफ सॉर्ड्स रिवर्स्ड, बहुत ही मैनिपुलेटिव है। पास्ट में वो काफ़ी सारे लोगों को मैनिपुलेट कर चुके हैं, सक्सेसफुल भी रहे हैं। We have the chariot and it's reversed, but then अब और ये सारी चीज़ें काम में नहीं आ रहा है, ठीक है। इन्होंने आपके पर्सन को इंट्रैप किया था क्योंकि उन्हें आ, कुछ बेनिफिट्स मिल रहे थे, ठीक है, पर उन्हें अब अफसोस हो रहा है क्योंकि उनका कोई भी प्लान काम नहीं कर रहा। अच्छा लिसन, रिग्रेट करने में और रिमोर्स में अंतर होता है। जब कोई इंसान रिग्रेट करता है ना, इट इट मीन्स कि उन्हें जो रिजल्ट्स चाहिए था और जो वो बेनिफिट्स हासिल करना चाहते थे, जो लाभ उन्हें मिलना था वो उन्हें नहीं मिला, तो उस बात के लिए उन्हें अफसोस हो रहा है। पर जब आप कोई कहता है कि उन्हें रिमोर्स फील हो रहा है, इट्स इट मीन्स कि उन्हें बेनिफिट्स को खोने का नहीं बल्कि वो उस इंसान को खोने का और एक्चुअली में उन्होंने जो गलती की है जिसकी वजह से उन्होंने उस इंसान को खोया या उन, अ, वो एक अ, बेहतर इंसान बनने से जो चूक गए उसका उन्हें तकलीफ़ है। और रिमोर्स जब इंसान में होता है ना तो वो एक्चुअली अपने आप को बदल रहा होता है, ठीक है ना। जेन्युइन लेवल पे उन्हें उनकी गलती समझ में आ चुकी होती है और वो अपने आप को बदल रहे होते हैं। But regret is more like मैं इट्स लाइक मेरा कैलकुलेशन गलत पड़ गया, मैं बदलना नहीं वाला वाला हूँ तो कुछ और प्लान करके किसी और तरीके से मैं कुछ और ट्राई करने वाला हूँ, ठीक है ना। तो ये अंतर होता है। तो इस पर्सन को यहाँ पर बड़ा रिग्रेट फील हो रहा है कि इनके कोई भी प्लान्स काम में नहीं आ रहे समहाउ, ठीक है। इट्स लाइक पास्ट में आपका पर्सन इनकी बातें बहुत सुनते थे, मानते थे, but then your person is a player they're saying, ठीक है। तो वो अपने प्लेयर मोड में उन्हें लगा था कि uh, उनके इट्स लाइक उन्होंने आपको रिप्लेस किया था बट इस कार्मिक को वो रिप्लेस नहीं करेंगे। उन्हें लगा था कि लाइक ये कार्मिक को लगा था कि आपका पर्सन पूरी ज़िंदगी इनके साथ रहने वाले हैं, ठीक है, कि इनका प्यार, इनका अटेंशन कुछ कहीं कहीं नहीं जाने वाला है। बट उन्हें इस बात का अब धक्का लग रहा है बिकॉज ये कमिंग इन टू रियलाइजेशन कि आपका पर्सन एक्चुअली एक प्लेयर है और ये उनकी आदत है, ठीक है ना। एक पर्सन से दूसरा, दूसरे से तीसरा में जंप करना या उनका इंटरेस्ट का खोना, ठीक है, ये पैटर्न है उनका। जैसे उन्होंने I feel कि आपने अपने पर्सन को यहाँ पर डंप किया था और आपके पास कुछ वैलिड रीजंस थे, और ये जो कार्मिक है ना वो लिटरली आपसे उन रीजंस को जानने की कोशिश करना चाहते हैं कि आपने इस पर्सन को डंप किया तो किया क्यों था, क्योंकि इस कार्मिक को भी अब यहाँ पर इश्यूज नज़र आने लगे हैं ढेर सारे। दे सेइंग कि इनफैक्ट आपने अपने पर्सन के जो डार्क साइड के बहुत सारी चीज़ों को आपको पता ही नहीं चला बिकॉज आपका पर्सन पीठ पीछे काम कर रहे थे, ठीक है। अम, इनके बहुत से हरकतों के बारे में जिन जिनके बारे में आपको नहीं पता, इस कार्मिक को पता है, ठीक है ना।
ये कार्मिक ये भी कह रहे हैं कि इस आपके पार्टनर के बहुत सारे लव इंटरेस्ट है, पर समहाउ कहीं ना कहीं उनके ज़ुबान से आपका नाम कभी हटता नहीं है। It's like उनके अगर पकड़ लो पंद्रह लवर्स है, ठीक है, पंद्रह लव इंटरेस्ट है, उन सारे के सारे पंद्रह लवर्स के लवर्स को आपके बारे में पता है। उन्हें एक दूसरे के बारे में पता हो चाहे ना हो, पर आपके बारे में उन्हें ज़रूर पता है, क्योंकि आपका पर्सन के मुंह से आपका नाम कभी हटता ही नहीं है और इसके वजह से काफ़ी सारे फाइट्स हुए हैं। हम्म। एक तरफ जहाँ पर ये कार्मिक का जहाँ ईगो टूट रहा है, ठीक है, क्योंकि उन्हें सही में लगा था कि उनके पास इतना पैसा, उनका जो घमंड है ना, उन्हें लगा था कि वो दी बेस्ट है, ठीक है, आपका पर्सन उनके पास है मतलब वो दी बेस्ट है। But now they are coming to this realization कि चीज़ें इत, इतना भी you know straight forward नहीं है। जैसे कि इन इन्हें आपके पर्सन के बारे में बहुत सी ऐसी चीज़ें पता चली है जो उनके लिए भी बहुत ही ऑफेंसिव रहा। तो ये कार्मिक अब आपसे जानना चाहते हैं कि आपने अपने पर्सन को डंप क्यों किया था। इन्हें लगा होगा आपके पर्सन ने कहा होगा कि आप बुरे थे, शायद आपने चीट किया, झूठ बातें बोली होंगी, जिससे इस कार्मिक का जो ईगो है या फिर उनका जो सॉफ्ट सॉफ्ट स्पॉट है, उन्हें लगा हो कि हाँ बेचारा you know या बेचारी, इसको साथ तो धोखा हुआ है, पर मैं कभी धोखा नहीं दूंगा या धोखा नहीं दूंगी, ये पर्सन कभी मुझे छोड़ के नहीं जाएंगे। अगर उन्होंने आपकी बुराई की होगी तो दे वर लाइक हाँ वो तो बहुत बुरी है ये वो, बट अगर वो आप इतने ही बुरे हो तो फिर आपका पर्सन आपको भुला क्यों नहीं पाते? क्यों हर बात हर चीज़ में आपका कंपैरिजन आ जाता है? It's like इनकी आपके पर्सन जो भी उन्होंने झूठ बातें बोली है ना अपने आप को अच्छा और आपको बुरा दिखाने के लिए, वो सारी चीज़ें अलाइन नहीं होता है, ठीक है ना। एंड because ये कार्मिक को अब आपके बारे में पता है, they are saying, उन्होंने कुछ चीज़ें ऐसी देखी है जहाँ पर उन्हें लग रहा है कि आपके पर्सन ने झूठ बोला था, उन्होंने कहानी को उल्टा बताया था। It's like धोखा अगर उन्होंने दिया था तो उन्होंने कहा कि आपने धोखा दिया, झूठ उन्होंने कहा था तो कहा था कि तो कहानी बुनी गई कि झूठ आपने कहा था। सो उल्टा करके यहाँ पर बताया गया था। एंड इसको लेकर के यहाँ पर फाइव ऑफ वॉन्ड्स के साथ बहुत झगड़े हो चुके हैं, because इस कार्मिक को भी अब पता चल चुका है कि यहाँ पर एक्चुअल कहानी क्या है। इस कार्मिक को धीरे धीरे यहाँ पर ना रियलाइज़ हो रहा है, ठीक है ना।
एंड ये कार्मिक अपने आप में काफ़ी रिच है जैसे, ठीक है, फाइनेंशियली स्टेबल है। दे दे आर रियलाइजिंग कि शायद आपके पर्सन ने उनसे पैसे के लिए शादी की थी। यप, ना ये कार्मिक यूज्ड फील हो कर रही है या यूज्ड फील कर रहा है and they are very angry. तो वो आपके पर्सन को भी इंट्रैप करना चाहते हैं और आपको भी टारगेट में लेना चाहते हैं। सो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि ये पर्सन कांटेक्ट भी करेंगे और आपके तरफ स्पेल वर्क भी थ्रो करेंगे। Yep, this person is crazy, schizophrenic निकल के आया है। ये कार्मिक मेंटली थोड़ा सा डिस्टर्ब भी है बॉस, इसे मेंटल इश्यूज है। या they coming into awareness, situation की रियलिटी उन्हें अब धीरे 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 पता चल रहा है। एक टावर मोमेंट है जो आपका पर्सन यहाँ पर अवॉइड करने की कोशिश कर रहे थे। वो कोशिश कर रहे थे कि इस कार्मिक को कभी पता ना चले कि सच क्या है, कि वो उन्हें यूज़ कर रहे हैं या फिर anything like that, but then ये टावर फिर भी हिट किया है। वो नहीं चाहते थे कि ये सारे जो फैक्ट्स है ये सामने निकल के आए, आप स्पेशली आपके बारे में, कि आपके और आपके पर्सन के बीच में क्या हुआ था, क्योंकि उन्होंने सारी कहानियाँ उल्टी करके बताई थी। वो नहीं चाहते थे कि इस कार्मिक को आपके बारे में पता चले या फिर you know they want actually basically वो चाहते थे कि इस कार्मिक को लगे कि आप विलेन हो, ठीक है, वो यही यहाँ पर शो करने की कोशिश कर रहे थे। बट सिचुएशन यहाँ पर उल्टा हो चुका है क्योंकि इस कार्मिक को अब धीरे धीरे यहाँ पर बहुत सी चीज़ें रियलाइज़ होने लगी है। हम्म, ये सिचुएशन आपके पर्सन के हाथ से बाहर निकल गया। इट्स लाइक आपके पर्सन ने अगर इस कार्मिक को इन्फॉर्मेशन दिया भी था तो सिर्फ एक जताने के लिए कि मैं बेचारा हूँ या मैं बेचारी हूँ, मेरे साथ गलत हुआ है, देखो मुझे प्यार की ज़रूरत है। अगर ये कार्मिक यू नो थोड़ा उस टाइप के है जहाँ पर उन्हें लगता है कि अ, वो लोगों के लिए करके उन्हें अपने साथ बांध सकते हैं, तो आपका पर्सन ऐसे शो किए होंगे कि हाँ मैं बेचारा हूँ, मैं बेचारी हूँ, I need to be taken care of, किसी ने लाइफ में मुझसे प्यार नहीं किया, देखो मेरे एक्स ने भी मुझे धोखा दे दिया। तो अगर इस कार्मिक को हीरो बनने का शौक़ था या फिर वो जानती थी या जानता था कि चलो इसको थोड़ा सा दे करके इसे अपने साथ बांधा जा सकता है, इसके अप, अपने हिसाब से इसको मैनिपुलेट करके कंट्रोल किया जा सकता है। लाइक आपका पर्सन अपने आप को बहुत वीक दिखा रहे थे, ठीक है ना, कि मैं कंट्रोल किया जा सकता हूँ, प्लीज़ मुझे अपने पास रख लो, ठीक है। ये कार्मिक अब रियलाइज़ कर रहे हैं कि ये सब दिखावा था, क्योंकि आपका पर्सन इनसे सिर्फ अपना पैसा निकलवाना चाहते थे, जितना हो सके उतना बस बैठ के मुफ्त का you know shortcut में प्रॉब्ली किसी फाइनेंशियल स्टेटस पे पहुंचना चाहते थे या फिर किसी लेवल पे वो पहुंचने की कोशिश कर रहे थे और उस कार्मिक को यूज़ कर रहे थे अपने बेनिफिट के लिए। और जैसे जैसे इस कार्मिक को रियलाइज़ हो रहा है ना कि आपके पर्सन ने उसको यूज़ किया हुआ है, उनका दिमाग और भी ज़्यादा सनक रहा है and they are getting into a revenge mode. यहाँ पर आप सेव्ड हो जाओगे बिकॉज आप इन सारी चीज़ों का आप हिस्सेदार नहीं हो, इसलिए आप यहाँ पर सेव्ड हो जाओगे। ये किसी का डिवाइन मैस्कुलिन डिवाइन फेमिनिन है बॉस, डिवाइन मैस्कुलिन का कार्ड निकल के आ गया है। यहाँ पे आपके पर्सन को डायरेक्टली इनके, इनके साथ डील करना होगा, सेइंग कि जैसे तुमने इस चीज़ को मैनिफेस्ट किया है वैसे इसको झेलो। आपका पर्सन का अगर रिकॉर्ड रहा है ना, यू गाइज नो, अगर ये आपके लिए आपका मैसेज है ना तो आप अब तक ऑलरेडी समझ चुके हो। इट्स लाइक आपके पर्सन को आदत रही है लोगों को अपने हिसाब से कंट्रोल करने का, उन्हें यूज़ करने का, ठीक है ना। बट इस बार उन्होंने जिस कार्मिक को अपने लिए चुना है, ये कार्मिक अपने आप में बहुत पावरफुल है बॉस, एंड ही और शी इज़ लिटिल क्रेजी, ठीक है ना। इसे धोखे का बदला लेना आता है। आपका क्या है, आप, आप प्यार करते थे इस पर्सन से जेन्युइन लेवल पे, एंड आप एक लेवल का करुणा होल्ड करते हो। अपने दुश्मनों के लिए भी आप प्रेयर कर दोगे कि हे भगवान इन्हें सब बुद्धि दो, है ना। बट ये कार्मिक है बॉस, ऊपर से थोड़ी, थोड़ा सा इसका दिमाग ख़राब है, ये बदला लेते हैं। यप, ये आपके पर्सन को अच्छा खासा घसीटने वाले हैं and they will be very successful in doing it. आपके पर्सन को ऐसा सबक सिखाएंगे कि वो ज़िंदगी में तो क्या, वो अपने किसी भी नेक्स्ट जन्म में भी किसी को इस तरीके से यूज़ करने के बारे में नहीं सोचेंगे। ये कार्मिक उन्हें अच्छा खासा सबक सिखाने वाले हैं। ओके गाइस, आप लोग अपना ध्यान रखो, मैं मिलती हूँ आप लोगों से अपने अगले वीडियो पे। Take care, bye.